स्वागत किया जाए बग्गा साहब का एक अच्छी खबर के साथ। बग्गा साहब सुप्रभात, स्वागतम, बधाई आपको। पहली बार 5000 के ऊपर S&P 500 एक और जीरो लगाकर बंद हुआ है, तो बधाई। और इतनी S&P 500 में हम डीप और में यही बात कर रहे थे कि असली इंडेक्स तो वही है अमेरिका का, S&P 500, जिससे ताकत पता चलती है बाजार की। जरा समझाएं सर।
नहीं, ये इस साल भी पिछले साल की कहानी चल रही है अनिल जी के वो जो मैग्निफिसेंट सेवन हमने बात की थी, जो टेक्नोलॉजी बेस्ड स्टॉक्स हैं टॉप के, वही खींच रहे हैं। तो सारा जो दारोमदार है उनके ऊपर ही है। एनवीडिया देखिए, सेमीकंडक्टर कंपनी है। अब ये मीडिया रिपोर्ट निकल के आ रहे हैं कि पूरे चीन के मार्केट से बड़ा हो गया है एनवीडिया का शेयर। तो इस तरह की वृद्धि हो रही है टेक्नोलॉजी स्टॉक्स में और हैवी लिफ्टिंग वहां से ही हुई है। तो ये S&P 500 जो अपना लाइफ टाइम हाई छुआ है या 5000 क्रॉस किया है, उसके पीछे हाथ पूरा मैग्निफिसेंट सेवन का है और उनमें देखें तो स्ट्रॉन्ग कैश फ्लो है। फेसबुक का तो बहुत ही अच्छा नतीजा आया था इस साल। इस सातों में अगर आप देखें, केवल जो थोड़ा सा अंडर परफॉर्मर है वो टेस्ला है, बाकी छह के छह बड़े दमदार परफॉर्मेंस है। वो मार्केट का एक बहुत बड़ा भाग है, 27% लगभग S&P 500 का इन सात स्टॉक से आता है और वहां पे वृद्धि के कारण वो पूरे अमेरिकन मार्केट को ऊपर उठा रहे हैं। उसके पीछे क्या है, फंडामेंटल क्या है कि सॉफ्ट लैंडिंग है अमेरिका में, कहीं दूर दूर तक हमें स्लो डाउन आते नहीं दिख रहा। आ, आ, काफी आ, उसका इकोनॉमी अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहा है। फर्स्ट क्वार्टर जीडीपी भी अच्छा होने की पूरी गुंजाइश है। उसके चलते जो ग्रोथ स्टॉक्स है वो अच्छा करते जा रहे हैं और वही अमेरिकन मार्केट को ऊपर उठा रहे हैं अनिल जी।
बग्गा साहब, ये इसराइल हमास के बीच में वापस से तनाव थोड़ा बढ़ता हुआ दिख रहा है। कच्चा तेल लगातार पाँच दिनों से मजबूत होकर अब बयासी डॉलर के आसपास है। क्या कुछ चिंताएं बन सकती है, बढ़ सकती है? कैसे देखें पूरी सिचुएशन को और कच्चे तेल पर राय दें सर?
जी देखिए, ओवरऑल जो हमास ने दिया था प्रस्ताव सीज फायर का, वो इसराइल ने ठुकरा दिया और वो काफी वन साइडेड था। तो अभी क्या है कि जो एंटनी ब्लिंकन है अमेरिका के, आप कह सकते हैं कि फॉरेन मिनिस्टर या सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो है, वो मिडल ईस्ट में इजिप्ट से, कतार से, सऊदी, हर जगह जाके कोशिश कर, ज़रूर कर रहे थे कि कुछ करार हो जाए, कुछ सीज फायर हो जाए। और पहली बारी बाइडन ने भी ओपनली इसराइल को क्रिटिसाइज किया है कि जिस तरह से राफा में अब एक्शन हो रहा है वो ठीक नहीं है। बट ओवरऑल यही है कि अब ये अंत आ रहा है इस जंग का कि साउथ गाजा में भी इसराइल इस हफ्ते राफा में कब्जा कर लेंगे, तो एक लास्ट स्ट्रॉन्ग होल्ड रह गया है hamas का जिस पे कब्जा हो जाएगा। उसके बाद पोजीशन ऑफ पावर से नेतन्याहू आएंगे अनिल जी, और आप देखेंगे अगले दो हफ्ते में हो सकता है कि कुछ वो करार लेके आएंगे, कुछ ऑफर करेंगे या कुछ एग्रीमेंट कर लेंगे अमेरिका को भी खुश करने के लिए, बट पोजीशन ऑफ पावर से आएंगे। अभी नहीं रुकेंगे वो, क्योंकि अभी उनके पास एक बहुत बड़ा लक्ष्य है कि जो आखिरी गैरिसन रह गया है hamas का, उसको भी पछाड़ने का। परसों भी साठ टेररिस्ट उन्होंने गिरफ्तार किए, तो काफी सरेंडर हो रहा है hamas की तरफ से, वो पूरा वो करके फिर वो आएंगे। अब तेल की कीमतें कहाँ जाती दिखती हैं, यहाँ से कोई आगे नहीं है, क्योंकि सबसे मूलभूत कारण है चाइना का स्लो डाउन। चाइना का स्लो डाउन है। अब उसका लूनार ईयर शुरू हुआ है सैटरडे से अनिल जी, तो लूनार ईयर की छुट्टियों में चीनी लोग जा रहे हैं घर। ये आ, निकल के आ रहा है कि 2019 के लेवल्स इस बारी क्रॉस हो जाएंगे नंबर ऑफ ट्रैवल जर्नीज के और नंबर ऑफ ट्रैवलर्स में। तो ये ज़रूर है कि लोग ज़्यादा घर जा रहे हैं छुट्टियां लेके, लूनार ईयर की छुट्टी है, आ, उनका नया साल है, बट खर्चा नहीं हो रहा है। तो वो स्पेंड जो है, रिटेल स्पेंड है चाइना का, वो गिरता जा रहा है। उन्होंने कारों की कीमतें बहुत ज़बरदस्त गिरावट की, फिर भी कारें नहीं खरीदी जा रही, सेकेंड हैंड कारों की भी कीमतें नहीं बढ़ रही हैं। और ओवरऑल चाइना की इकोनॉमी चौथे महीने, जनवरी में चौथे महीने डिफ्लेशन में थी, मतलब इन्फ्लेशन का आंकड़ा नेगेटिव में आया। तो जो चीज़ सौ रुपए की थी एक साल पहले, वो अब निन्यानवे रुपए की हो गई चाइना में। ये आ, सोचने का कारण है। और चाइना क्योंकि इतना बड़ा एक्सपोर्टर है, ये डिफ्लेशन वो एक्सपोर्ट कर सकता है दुनिया भर में। तो इसके कारण आ, जो है आ, लोगों का मत यही है कि तेल की कीमतें नहीं बढ़ेंगी, क्योंकि लागत उतनी नहीं है जितने की सप्लाई जारी है।
बग्गा साहब, वो जो रूस के राष्ट्रपति पुतिन साहब ने वो टकर कार्लसन साहब को इंटरव्यू दिया, उसमें उन्होंने कहा कि जिस दिन अमेरिका हथियार देना बंद कर देगा यूक्रेन को, उस दिन हम युद्ध खत्म कर देंगे। इसका क्या मतलब, क्या होगा खत्म ऑफिशियली?
आ, नहीं अनिल जी, देखिए पुतिन का प्रोपेगेंडा बहुत तेज है और ये टकर कार्लसन ने उनको एक मुफ्त का प्लेटफॉर्म दे दिया, और उसी दिन बाइडन के खिलाफ वो जो मेरीलैंड के अटॉर्नी जनरल की जो रिपोर्ट आई जहां पे उन्होंने कहा कि बहुत वृद्ध हो चुके हैं और अपने होश में नहीं होते कई बारी बात करते हुए, और बाइडन प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी काफी लड़खड़ाए। तो ये कॉन्ट्रास्ट हो गया कि पुतिन दो घंटे तक बात कर सके रशियन हिस्ट्री हजार साल की और जियोपॉलिटिक्स पे दो घंटे उन्होंने बातचीत की और बाइडन लड़खड़ा रहे थे। तो ये लग रहा है अब के democratic party के अंदर ही शायद एक पैलेस कू हो जाए कि बाइडन को हटाया जाए प्रत्याशी के तौर पे और किसी और को खड़ा किया जाए। शायद ओबामा की वाइफ मिशेल ओबामा जो है वो आए, या कैलिफोर्निया के गवर्नर जो हैं गैविन न्यूसोम वो शायद आगे democratic party बढ़ाए, बट बाइडन भी आसानी से नहीं छोड़ेंगे। तो पुतिन का जो बात था उसको रिटोरिकली ही देखना है। आप देखें तो पिछले एक महीने से अमेरिका का बिल पारित नहीं हो रहा है अमेरिकन संसद में यूक्रेन को और हथियार देने के लिए, तो वो तो बंद है। अगर ये कंडीशन होती तो अभी तक पुतिन युद्ध विराम की घोषणा कर चुके होते। तो ये ज़्यादातर रिटोरिकली था उनका जो वक्तव्य था, बट उनको एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म दे दिया टकर कार्लसन ने, और जिसके चलते पुतिन की जो इमेज थी वो सुदृढ़ हुई और बाइडन काफी वीक दिखे, और उनके और ट्रंप के बीच में अब 11% वोटिंग का फर्क आ रहा है। तो डेमोक्रेट्स अंदरूनी मामलों में बहुत ही हताश हैं कि बाइडन की एज के चलते हो सकता है कि वोटर उनकी तरफ ना आए, चाहे दोनों में चार साल का ही फर्क है, सतहत्तर के ट्रंप हैं, इक्यासी के बाइडन हैं, बट हो सकता है कि बाइडन को अगले दो तीन महीने में रिप्लेस करने की मुहिम काफ़ी स्ट्रांगली आई democratic party से।